तो फ्रेंड्स मेरे गाउं के दियारी वाला जो मेला होता है ओई वाला मेला मैं आपको दिखाने जा रहा हूं तो किस तरी के से हमारे गाउं मेला बेटता है तो मेरे मधोता गाम में तो चलिए देखना शुरू करेंगे अब फेकेंगे किसन भईया देख सकते हो इधर घुस एक ठन में गुज गया देख सकते हैं अब देख सकते हैं और मेरे यूटूब वाले दोस्तों लोग भी आ गए हैं दो लोग सब साथ में सुटीं करने वाले हैं बस्तर लाई लाई भी दिखाता है सकते हैं हमारे घर जैसे निकले पूछी दूरी पर पूरा मेला लगा हुआ है चोंक में यह हमारा में चोंक है जहां से हमारा हमारा पूरा गली निकलता है आप देख सकते हैं आप पूरा कितना भीड़ बड़ाका है इधर भी आप देख सकते हो कितना ग गनना जिन गिलाज 2 स्रुपह में सच्टि रहे हैं वच्च लोग फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इधर हमारा गली इस वर और इस साइट से आ रहे हैं लोग इस साइट हमको जाना है इधर मेला लग रहा है देख सकते ह आप दूर में और इधर सी भी सारे लोग आ रहे हैं कि देख सकते हैं हमारे गितुभाई आ drained है इदा बढ़ियाँ के बीज और इधर वी सब्वियां बड़ा भड़ा देख सकते हैं मूर्तियां लाए हैं अब देख सकते हैं यह मूर्तियां पिछले बार नहीं था इस बार मेला में लाए हैं और यह हमारे गाओं के कोटवार हैं जा रहे हैं तो आप देख सकते हैं अब बच्चों के खिलोने अब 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 सामने से दो किनेरी लोग आ रहे हैं आप देख सकते हैं इस बार आए तो हमारे मेला का रोनक बढ़ाए हैं पिछले बार नहीं आए थे साइड में देख सकते हैं रासन दुकान आया है रासन सामन लगा हुआ है धर प्रेंज सामने देख सकते हैं चीवडा इस ली अलब पाव वाला उसमें दस रुपए बेज रहे हैं और बड़ा वाला पहली में चालीश रुपए और एक गूर जो देख रहा है आपको ये तीस रुपए भेला है एक ठोक असामने और चर्णा भी दस रुपया पूरी और लग लग बांदे हैं मैं पूरा मार्केट का आवाज को पूरा डाउन किया हूं कि बहुं सारा फिल्मी सोंग से चला रहे हैं उदर जोला जोले उदर साइट से क्योंकि वो सब हमारे वीडियो में आ जाने से पुपिटाट क्लेम आ जाता है जिसका इसका कमई जो देख सकते हैं फिर अच्छा सो घ्यान दो बच्ची क्या वो रही है मैं फिर से सुना रहा हूं बड़े लड़ी की छोटे भाई को क्या पूल दी पता है कि इतना बड़ा वाला लेगा गाड़ी इतना ले निकलते पास पैसा है तो पैसा दिखा वो रही है छो पिछले मेला में इस पर करके बरतंस भी नहीं आये थी इस बार तो बहुं ज्यादा दुकान से आया है आप देख सकते हैं और हमारे हर मेला में जो की यह जो चावल से त्यार हुआ हुआ है जिसको हम लोग चापा लाड़ू बोलते हैं चावल और गुड़ से और गुड़ बड़ा और दूड़ चिला रोटी आप देख सकते हैं मिठा मिठा यह बहुत थी फेवरेट डिसे फ्रेंस बहुत ज्यादा पसंद करते हैं हमारे गाओं मीच को खाने के लिए और हर मेला हर हर हाट में छोट जो लोकल बाजर होता है उसमें लाए रहते हैं बना करके यह मेरा दोस्त का मतलब जूट जिकर दोस्त का होटल है देख सकते हैं लेकिन मेरा दोस्त नहीं दिख रहा है करा दो खुल खुल तुम देख सकते हैं काफी सारे भीड़ है जड़े वार्ड़ दुकान से लगे हुए है आरिधार देख सकते हैं वह सरे लड़की लोग के पेंसी पिछले बारे सब बरतने नहीं लगा करता था मतलब नहीं आता था इतना सारा तो इस बार भूंजा दुकान आप देख सकते हैं आर इतना सारे देख सकते हैं वर्स अब काला कला ग्रेट है जो इस दुकान में जो टीसर से दिख रहा है भीया बता रहा हैं 200-200 रुपए हैं जो सामने जो दिख रहा है वर्स अब आप लोग के ले चलता हूं जिदर जूला जूल रहे हैं अब सिधा निकलेंगे इसी रोड से उस साइड जूला है कर दो कि अब आप से फजला हैं जो भी कि अब आप रहा हैं कि अब आप में ग्रेट हैं जो लोग एती हैं आप देख सकते हैं बड़ा वाला जूला में बहुत सारे भीड लगा हुआ है सामने लाइन लगा हैं इसमें इतना टिकर्स करता रहे हैं एक टिकर्स एक टिकर्स तीस रुपए है फैंस आप देख सकते हैं सारे लोग उसी जूले के सामने खड़े हुए हैं अपना बारी का इंतजार कर रहे हैं और लंभी कतार लगा हुआ है देख सकते हैं किस किस को जूला जूलना पसंद है जल्दी से कोई नीचे कमेंट करकर बताएं मुझे जूला उपर से बाजार किस तरीके से दिख रहा है आप नीचे देख सकते हैं फिर से इस परकार से दिख रहा है कर दो कि कर दोकी देख सकते हैं फोटो इस्ट्ट्यो भी आपड़े से खिर्चा ना मैं इंदर फोटो इस्ट्ट्यो मुझे करके जरूर बताएं मैं टेटवालों को पुछ रहा हूं कि क्या क्या रेट है टेट बनाने का तो वो बोल रहे हैं मैं उनका मतलब पूरा आवाज डाउन किया हूं कि बहारावाला आवाज आ रहा है मैं पहले बताया हूं क्योंकि फ्रेंट्स वह अलग-अलग डिजाइंस के अलग-अलग रेट हैं बता रहे हैं भिया तो पचास सो से लेकर 200-300-500 तक का अलग-अलग सबका रेट है इस करके बोलने भिया इस डिजाइंस सारे पुस्तक में आप देख सकते हैं सबका अलग-अल देखते देखते फिर पहुंच ज़्यादा बढ़ती जा रहे हैं देख सकते हैं फ्रेंट्स दोन और रोड पूरा जाम हो रहा है मेरे साथ बने रहे सरकसर अप ले जा रहा हूं आपको इधर चोटे बच्ची की परकास रसी में आप देख सकते हैं रसी और नीचे में कि बीच में जो लकड़ी पकले रहते हो अपने आपको बिलेंज बनाने के लिए पकड़े रहते हैं फ्रेंस जो गला में रस्ती बांद कर डाली हुए हैं उसको कि कि रpsती हैं उसक पका रहा हुए हैं ऑलाओेश, यस्टे जो जो अपका हैं जो कि रहा हैं आपको स्वर्मादाय कि अंच से अारशार्यकित क कि इतिन कि माँ ढेंगगां, च हो काफी सारे पैसे भी दे रहे हैं आप देख सकती है अब देख सकते हैं वो चोटी बच्चिया वो चप्पल पायन कर उसमें चल रही है चपर भेणके आप देख सकते हैं कितना रीस कर रहता है आप समझ सकते हैं अगर ठोड़ा सा चुक हुआ तो बहुं सारे जोट लग सकता है इसको इतना आपने जान हतेली पर लेकर इस परकास सरकस करते हैं आपको पता होगा देखते ही पता चल रहा है कि अब फेकेंगे किसम भीया अब फेकेंगे किसन भीया देख सकते हो इधर घुसा है या नहीं एक तो बेकार हो गया बेश्ट घुसा ही नहीं चल घुसा आख एक ठन में घुस गया देख सकते हो दे दस बाद रुख जा और एक तन में घुज़ा खुल जा जा भी गया और उसका दे दर्टी और हम लोग फिर ले रहा है दसका तीन पीस और ले लिया हम लोग यह जो मेला लगा है हमारे गाउं का हाइश कुल के सामने जश्ट लगा है इसी पास ही हर साल लगता है आप देख सकते ह है हाइश कुल मधोता करके है मधोता का हमारा है रहा है ठैश्याद आ साम होते जा रहा है आप देख सकते हैं कि सफ़रकास्ण जारे दिख रहा है बहुत सारे दुकानों में आप लाइट से जालना शुरू हो गया है मैं आपको उपर से दिखा रहा हूँ फिर अगर मेरे चेर में आप नहीं हो मेरे वीडियो का अज पहली बार देकर हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंडी बाटन दबाना बिल्कु भी न भूलें कि इस परकार के वीडियोस में लेकर आते रहता हूँ घंडी बाटन दबार आने से उसकी खबर आपको मिलते रहेगी